5A, 7A, 9A, 10A, masterpiece, imported, first copy, ये सारी टर्मिनोलॉजी आप लोगों ने दुकान वालों के मुंह से अक्सर सुनी होगी, पर आप लोग कंफ्यूज हो जाते होंगे कि इसका मतलब क्या होता है। तो हमारे एक सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो दोस्तों, इन टर्म्स का यूज़ किया जाता है क्वालिटी पर्पस के लिए। जहाँ किसी ब्रांड की ओरिजिनल प्रोडक्ट की क्वालिटी 100% होती है, वहीं जब इनकी कॉपीज़ को रिलीज़ किया जाता है तो टर्म यूज़ की जाती है जैसे 7A। तो 7A का मतलब होता है 70% accurate as original product. 9A का मतलब हो गया 90% एक्यूरेट है, 5A का मतलब हो गया 50% एक्यूरेट है। और जो किसी प्रोडक्ट की 10A copy होती है उसको मास्टरपीस बोला जाता है, क्योंकि मास्टरपीस में और ओरिजिनल ब्रांड के प्रोडक्ट में डिफ्रेंशिएट करना बिल्कुल ही मुश्किल हो जाता है। वहीं आप 7A, 5A, 9A में थोड़ा बहुत डिफरेंस निकाल के पता लगा सकते हैं कि ये ओरिजिनल है या फेक कॉपी है। दोस्तों, इन सभी क्वालिटीज़ में डिफरेंस इनमें यूज़ किए गए रॉ मटेरियल और इनकी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस के कारण आता है। और इन सभी टर्मिनोलॉजी का सबसे ज़्यादा यूज़ इंपोर्ट एक्सपोर्ट के काम के अंदर किया जाता है, जहां पर कोई भी बायर और सेलर एक दूसरे से जब बिजनेस डील करते हैं तो वो इन्हीं टर्मिनोलॉजीज़ के बेस पर ही की जाती है और इन्हीं क्वालिटी स्टैंडर्ड्स के बेस पर किसी भी प्रोडक्ट की प्राइस को डिसाइड किया जाता है। और रही बात इम्पोर्टेड शूज़ की, तो दोस्तों इम्पोर्टेड शूज़ वो शूज़ होते हैं जो वियतनाम, कोरिया एटसेट्रा अलग-अलग कंट्रियों से इंपोर्ट किए जाते हैं। क्वालिटी स्टैंडर्ड्स इन शूज़ के थोड़े अच्छे होते हैं, इस वजह से इन इनका मार्केट में ज़्यादा प्रचलन है। अब जैसे एग्जांपल समझो कि जो शूज़ इंडिया से एक्सपोर्ट होके, जैसे बाटा का शूज़ इंडिया से एक्सपोर्ट होके अफ्रीका में गया, तो अफ्रीका वालों के लिए वो इम्पोर्टेड शूज़ हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आप लोगों का डाउट ज़रूर क्लियर हो गया होगा। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल मत जाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो के अंदर।